हेलो दोस्तू, हिंदे इंड़ोई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तू, आज मैं आपको मुबाईल कॉंटेक्ट लिष्ट की एक खुफिया सेटिंग के बारे में बताऊंगा जो बहुत जादा इंपोर्टेंट सेटिंग है दोस्तो, जब भी हम अपने फोन में किसी नमबर को सेओ करते हैं तो एकी नमबर को हम एक बार, दो बार, तीन बार सेओ कर लेते हैं जाने अंजाने में एकी नमबर को अलग-अलग नाम से सेओ कर लेते हैं जिसकी वज़े से हमारे mobile की contact list में कई सारे duplicate number से हो जाते हैं जिनने delete करने में काफी हैरानी और परिशानी होती है तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊँगा कि एक click में आप अपने mobile में सभी duplicate contact को delete कर सकते हैं जितने भी duplicate contact होंगे चाए वो Gmail account में हो या SIM 1 में, SIM 2 में या phone memory में सभी duplicate contact को आप एक click में delete कर सकते हैं एक click में धूंड सकते हैं आपको धूंडने की जरुवत नहीं है तो बहुत ही useful setting है अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को end तक देखिए आगे बढ़ने से पहले दोस्तो वीडियो को like कर दीजे अगर आप नए हैं तो यहाँ पर click करके channel को subscribe कर लीजे साथ में bell icon को दबा कर इसे all पर set कर दीजे ताके आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए और दोस्तो आपको नीचे आके comment भी कर देना है very nice इतना काम करके जरूर से आप मुझे support कीजिए तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको इस app को download करना है इसका link मैं आपको वीडियो के description में दे दूँगा वहाँ से आप इसे आसान इसे download कर सकते हैं इसे open करने के बाद जो भी आपसे permission मागेगा आपको सभी permission को allow कर देना है इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से interface आ जाएगा जिससे क्या आप देख सकते हैं Google, Messenger, SIM1, SIM2 यानि के दोस्तों आपने कहां कहां कितने number save किये हैं वो यहाँ पर आपको बता देगा और इसके अंदर कितने duplicate contact है वो भी आपको बता देगा जिससे आप एक click में delete कर सकते हैं टीक है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं मैंने Google account में कितने number save किये हैं यहाँ पर मैंने address number save किये हैं और duplicate number धुणने के लिए दोस्तों नीचे find duplicates पर click कर देना है तो यह load होगा और आपको बता देगा जिससे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यह बोल रहा है कि इसके अंदर कोई भी duplicate number save नहीं है तो इस तरह से दोस्तों इसने मुझे बता दिया कि मेरे Google account में कोई भी duplicate number save नहीं है टीक है अब हम चलते हैं SIM1 में SIM1 में दोस्तों तीन number है यहाँ पर दोस्तों यह एक click में बता देगा कि इसके अंदर duplicate number है या नहीं यहाँ पर हम click कर देते हैं दोस्तों इसने बता दिया कि इसके अंदर तीन number जो है वो duplicate है यहाँ पर मैं click करता हूँ yes करता हूँ दोस्तों यह तीनों ही number delete हो जाएंगे इस तरह से दोस्तों आप आसानी से duplicate number को delete कर सकते हैं जिसे के आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर दोसो 3 नंबर थे अब दोस्तो हो गए है क्योंकि जो 3 duplicate नंबर थे वह मैंने delete कर दिये हैं अब चलते हैं सीम टूब में और यहाँ पर देख लेते हैं कितने duplicate नंबर है दोस्तो इसने एक किलिक में मुझे बता दिया कि यहाँ पर तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वट्सब, फिस्बूक पर शेर कर दीजिए, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकोन को दबा कर इसे ओल पर सेट कर दीजिए, तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टैंक यू